हेलो अस्सलाम वालेकुम। सो यार Story Time सुन ले, बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो यार एक दिन ऐसा हुआ कि मैं जब यूनिवर्सिटी में मैंने एडमिशन लिया था, लेने के लिए जब मैंने फॉर्म भर दिया था तो यूनिवर्सिटी की तरफ से अब आपको डोमिसाइल ये सब चीज़ें सबमिट करनी होगी। मैं गया यार डोमिसाइल बाई का गाँव में था तो वहाँ बनवाना पड़ेगा। मैं गया डोमिसाइल के लिए, मैंने फॉर्म भर दी, सबमिट भी कर दी। मुझे टाइम दिया गया कि आप कल आ जाए, दो दिन बाद आ जाए, आपको आपका डोमिसाइल मिल जाएगा। सही है, मैं गया। अब जैसे ही मैं उधर अंदर गया तो मुझे डोमिसाइल तो मुझे मिल गया, लेकिन उसमें एक चीज़ रह गई थी, एसी साहब का साइन। एसी साहब, एसी साहब का साइन रह गया था। अच्छा, मैं परेशान था कि यार मुझे पेशावर भी जाना है, यूनिवर्सिटी के लिए टेस्ट भी देने होंगे, वहाँ पर मैंने फॉर्म भी सबमिट करने होंगे। अब ये इसका मसला बन गया, एसी साहब कब आएंगे। वेट किया मैंने एसी साहब का कि एसी साहब आएंगे तो मैं अपना साइन करवा के मैं जाऊँगा। यार एक दिन रह निकल गया, दूसरा दिन भी निकल गया, एसी साहब अभी तक नहीं आए। अच्छा, मैं बाहर बैठा था, इस तरह एक छोटा सा जगह था, वहाँ पे मतलब सामने रूम था, वहाँ पे एसी साहब बैठते थे और उसके लिए जो एसी लगा हुआ था वो वो जो खिड़कियों में लगाते हैं ना जनरल का, वो वो वही चीज़ था। अच्छा, मैंने मैं बाहर बैठा था, उसने एसी अपनी लगाई है, गर्मी सारी जो उसकी जो गर्म हवा है वो बाहर आ रही है। अब मैं सोच रहा था, वैसे मैं सोच रहा था कि तुमने दो एसी अंदर लगाई या एक एसी अंदर लगाया, लेकिन मेरे लिए या मेरी आवाम के लिए यहाँ पर एक फ़न का नहीं है। बहुत गुस्सा था उस टाइम। मेरे पास मेरा कज़न भी था, वो भी शायद ये वीडियो देख ले। अच्छा, तो मैं बहुत गुस्से में भी था। खैर एक वीक गुजर गया, एक वीक गुजर गया, मैं गया कंप्लेंट करने। भाई ने सोचा कि यार सिर्फ मैं नहीं हूँ, पीछे जब मैंने देखा तो बहुत से लोग थे, दस पंद्रह लोग थे। तो मैंने कहा यार मुझे कंप्लेंट करनी चाहिए, मुझे डीसी के पीछे जाना चाहिए कि डीसी साहब ये आपने किस तरह एसी को बिठाया है। खैर मैं अंदर गया, जैसे ही मैं डीसी के कमरे में दाखिल हुआ तो पीटीआई की गवर्नमेंट के कुछ लोग मैंने मेरे नज़र पे वहाँ आ गए। अच्छा, मैं देखती, मैं डर भी गया था यार अब तुम किस तरह कंप्लेंट करोगे। खैर मैं अंदर गया, मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम सर। सर ने कहा आप बैठ जाइए, आपको क्या इशू है, आप अपनी इशू मेरे सामने रख लें, कौन है आप, कहाँ से। मैंने अपना इंट्रोडक्शन करवा दिया कि मैं जी फलानी जगह से हूँ और मैं यहाँ पे आया था अपना डोमिसाइल लेने, लेकिन मैं इधर एक हफ़्ता या दो हफ्ते ज़लील ख्वार हुआ हूँ, लेकिन आपकी आपकी कोई रिस्पॉन्स नहीं आई है ना आपकी एसी साहब से। मैंने अपनी कंप्लेंट लिख ली। अब मैं दो चीज़ों में कंफ्यूज था।
वहाँ एक एसी साहब की कंप्लेंट कि उसने साइन नहीं की, वो तो मैंने कर दी। अब दूसरी चीज़ मैंने कहा, सोच रहा था कि मैं अपने ये भी बताऊंगा कि सर आपके रूम में दो एसीज है, दो एसीज है, चार पंखे हैं, लेकिन बाहर जो गरीब बैठा है जिसकी वजह से आप उसकी इस सीट पे हो या आप आपको उसके टैक्स की तनख्वाह मिल रही है, वो वो शख्स उसके लिए पंखा नहीं है, जहाँ पर वो बैठता है उसके लिए पंखा नहीं, लेकिन तेरे लिए तीन एसी या दो एसी या चार फैंस है। ये भी सोच रहा था और साथ में ये भी सोच रहा था कि मैं एसी साहब का कंप्लेंट करूँ कि एसी साहब ने एसी लगाया है, लेकिन जो गर्मा गर्म हवा आ जाती है पीछे, वो उस जगह पे आ जाती है जहाँ पर हमारे गरीब आवाम बैठते हैं। दो कंप्लेंट्स थे। मैं बस मेरा दिमाग एसी साहब मेरे जहन से निकल गया। मैंने सिर्फ ये कंप्लेंट रख दी कि एसी साहब साइन नहीं कर रहे, एक हफ्ते से बिज़ी है, क्या है, कोई दूसरा शख्स बिठा दे मेरे लिए साइन कर ले, बात ख़त्म। अच्छा, मैं डीसी साहब के पीछे मैंने मैंने डीसी साहब को कहा कि सर आप जिस जगह पे बैठे हैं यहाँ पर तीन एसीज हैं, अब तीन एसीज होने के बावजूद आप आप एक साइन के लिए नहीं आ सकते, सही है। यहाँ पर चार फैंस हैं, लेकिन जिस जहाँ पर मेरे अवाम या मैं बैठता हूँ, जिसकी मुझ मेरी वजह से आपको टैक्स, मेरे टैक्स की वजह से आपको पैसे मिल रहे हैं, मेरे लिए वहाँ पर एक फ़न का नहीं है। सो यार उस टाइम उसका रिएक्शन मुझे बहुत ज़्यादा, मतलब मैं खुद डर गया था यार। अब इस तरह की बात आप किसी भी बड़े शख्स से करोगे जबकि आपका कोई बैकग्राउंड ही ना हो, जब आपके पास कोई फोर्स ही ना हो, जब आपके पास कोई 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 पावर ही ना हो, ना सियासत का, ना कोई और चीज़ का, ना सोशल मीडिया का, कोई वो नहीं था। खैर मैंने बात की तो उसने मुझे डायरेक्ट कहा कि स्टैंड अप। मैं चौंका गया बट डायरेक्ट खड़ा हो गया। उसने मुझे यही कहा कि आप निकल जाओ मेरे रूम से, और बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई। मैं जैसे ही बाहर गया, अब लोगों को देखो ना, एक साइड से एक शख्स आ रहा है, दूसरी तरफ से दूसरा शख्स आ रहा है। वो मुझे कह रहा है कि आपने कंप्लेंट क्यों की, आप मुझे कह देते बीस मिनट पहले मेरा कोई एक साइन नहीं करता था, मुझे कह लेते मैं आपका गलत काम भी कर लेता, लेकिन आपने कंप्लेंट क्यों की। यार मुझे भी गुस्सा आ गया कि यार ये क्या मजाक है, मतलब बीस मिनट पहले पहले मेरी कोई इज्जत ही नहीं थी, मैं मैं कुछ था ही नहीं, लेकिन जिस टाइम मैंने अपना हक मांगा तो अब ये इस तरह बातें करेंगे। अच्छा बातें तो हो गई, मेरे पीछे दस लोग और भी थे। मैंने उसको बताया कि लोग बाहर खड़े, मैं अंदर आया, उन्होंने कहा कि आप अंदर जाए, आप बात करें डीसी साहब से। अच्छा उनका काम उसी टाइम हो गया, मेरे डोमिसाइल को उन्होंने रख दिया साइड पे। मुझे क्या कहा जा रहा है कि आपकी डोमिसाइल को कैंसिल कर दिया गया है, आपको ज़िंदगी भर डोमिसाइल नहीं मिलेगा।
अब कहने का जो मकसद है, ये स्टोरी बताने का जो मकसद है, सिर्फ यही है कि अगर मैं अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाऊंगा तो मेरे पास, मेरे पीछे ये होगा या मेरे साथ ये होगा। मैंने जब बैकग्राउंड पे अपनी आवाज़ उठाने के बाद मैंने जब उनकी राय देखी, उन्होंने कहा कि आप गलत काम के लिए हमारे पास आए, हम करेंगे, लेकिन आप डीसी साहब को कंप्लेंट तक ना करें। तो ये हमारा, देखिए, ये हमारा राइट है, ये हमारा हक है, हमारे लोग इसके बारे में नहीं जानते। मैं सोच रहा हूँ कि जब भी आप, कोई भी शख्स अगर वोट्स आपसे लेकर चला जाता है और दोबारा दूसरे साल या पाँच साल पर आ जाता है कि मैं, मुझे वोट दे, मैं आपके लिए ये करूँगा। अब इससे पहले आप थे तो क्या आपने क्या किया था, आपने हमारे लिए किया क्या था कि आज आप दोबारा कह रहे हो कि मैं आपके लिए ये करूँगा। पहली वाली का मुझे हिसाब दो, बैठ जाओ मेरे साथ ज़मीन पे, जब तू पास हो गया था तो मेरे लिए फिर आया नहीं था, लेकिन आज अगर तुम दोबारा आए हो तो अपने मकसद के लिए, अपने गरज़ के लिए। अगेन हमारी जो मेन मसला है ना, हम हम जितनी भी यंग जनरेशन है ये इकट्ठे नहीं होते हैं यार। कोई एक चीज़ में लगा है, कोई दूसरी चीज़ में। अभी मकसद का काम जो जो ज़रूरत है उसके पीछे कोई नहीं गया। अगेन गर्मी बहुत है यार आपको, लेकिन अपना वक्त आएगा, यहाँ पर ऐसी होगा फुल वीडियोस जैसी अपलोड करूँगा व्यूज़ आएंगे, अपना वक्त आएगा, बस उसी का इंतज़ार है। सही है। तो कहने का मकसद ये है, स्टोरी का मकसद ये, सिर्फ और सिर्फ बैकग्राउंड ये बता रहा चाहता हूँ कि देखिए आप अपना हक देख लें, आप आपके पीछे आपके पीछे बहुत से लोग हैं, आप लोग आप, आपको लोग देखते हैं, आपसे लोग सीखते हैं। आप अपने हक के लिए आवाज़ उठाए, अपने हक के लिए आवाज़ नहीं है कि आप हर जगह पर लड़ाई करें, लेकिन आप वो कहते हैं ना कि अगर कोई शख्स किसी गलत काम को नहीं रोक सकता तो वो अपनी ज़ुबान से इकरार कर ले, सही है। अगर ज़ुबान से भी नहीं कर सकती तो अपने दिल में कर ले, अगर वो भी नहीं कर सकती तो जो शख्स तुम्हारे हक के लिए लड़ रहा है उसके पीछे खड़े हो जाओ, क्योंकि वो तुम्हारी जगह तुम्हारे लिए लड़ रहा है, तो उसके पीछे जाओ। लेकिन नहीं, इसका कोई वो नहीं, बस अल्लाह रहम करे। देखिए अगर कोई रोड आपके घर के सामने बन रही है ना, तो आपका ये हक है कि मुझे वो शीट दिखा दे जिस हुकूमत ने इसके लिए कितने पैसे मंजूर की है, आप आपने लगाए कितने, आपने सीमेंट कितना इस्तेमाल किया, आपने क्रश कितना इस्तेमाल किया, आपने कितनी किस तरह क्वालिटी आपने हमें प्रोवाइड की है। ये आपका राइट है, याद रखिएगा, ये आपका राइट है, आपका हक है कि आप पूछें उनसे, ये सवालात करें कि मेरा ये हक है, आप मेरे टैक्स के पैसे हैं, आपको मिले हैं, आप लगाएंगे हमारे ऊपर, मुझे बता दें कि कितने आपको मिले हैं, लगाए आपने कितने हैं, ये आपका राइट है। अगेन हम जब तक हम अपनी अपनी आवाज़ नहीं उठाएंगे, अपने लिए जो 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 चीज़ हमारा हक है उसके पीछे नहीं जाएंगे ना, तो हमें कोई सीधा रास्ता नहीं मिलेगा। हमें कभी एक धोखा करेगा, कभी दूसरा धोखा करेगा, और ये दस्तूर भी है। आ, सच का साथ देना चाहिए, आ, हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि गलत काम ख़ुद भी ना करे और दूसरों को भी कोशिश करना चाहिए कि उनको भी गलत काम से रोक लें।
Thank you very much for watching this video. और वीडियो का मकसद सिर्फ यही है कि यार खुदारा अपने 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 पावर की अपने पावर के नशे में, अपने गुरूर में, अपने अपने ज, जब आपको कोई स्टेज मिल जाता है, जब आप कोई कोई अचीवमेंट कर लेते हो, उसकी जो जो गुस्सा है, उसका जो कबर है, उसका जो जो तकब्बुर है, उसको मत देखो। उस उसको उसको अपने सामने रख कर आप अपने अवाम को पे जुल्म ना करो। ये सब कुछ आज है कल नहीं है। ये दुनिया का और ये दस्तूर भी है कि जो दिन आज जिस तरह अच्छा दिन आज गुजरेगा, कल शायद ऐसा दिन ना हो, या जितना पैसा आज आपके पास, जितना पावर आज आपके पास है, कल या हो या ना हो। तो ज़िंदगी ऐसी गुजारे कि लोग आपको याद रखें, आ, लोग आपकी बुराई या नहीं आपकी अच्छाई या देख ले। लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि जहाँ पे काम हो रहे हैं, जहाँ पे कोई आ, कोई नैरेटिव ले, ले रहे हैं हुकूमत या कोई आ, कोई शख्स या कोई वर्कर या सोशल वर्कर, तो उसकी अच्छाई को देख ले बजाय कि वो बुराई को देख ले। बुराई को दिखाना भी आपका हक है, आप बताए वो सीखेगा कैसे, लेकिन कोशिश किया करें कि ज़्यादा आप उसकी अच्छाई को अप्रिशिएट करें। और thank you very much for watching this video. अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें और वो वीडियो को शेयर करें। Thank you very much.